Hello everyone, welcome to all of you, this is Anju Maurya. और आज आपका ASHRAM PADDHATI वाला एग्ज़ाम भी कंप्लीट हो गया है और हमारे आपके सामने यहाँ पे हम इसका क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराने जा रहे हैं। और आप लोग खुद ही देखिएगा, जिन लोगों ने जीआईसी का कोर्स परचेज़ किया था उनको ये बात पता होगी कि जितना भी चीज़ें पढ़ाई जा चुकी हैं लगभग लगभग सारी चीज़ें वहीं से आई हैं। ठीक है, मैं बताऊंगी भी, सॉल्व भी कराऊंगी और अभी आ, कुछ और भी मैंने जो फ्री वीडियोस दिए थे वहाँ से भी क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो देखिए जो ये पेपर है इसमें फिर एकदम सेम वही पैटर्न है जीआईसी वाला पैटर्न, जिसमें 40 क्वेश्चन आपके आ, ये जो जनरल साइंसेस से हैं, जीएस के हैं, और फिर 80 क्वेश्चंस आपके क्या हैं, BIOLOGY से हैं। तो जीएस में भी देखिए इस बार जो है कम से कम 4-5 क्वेश्चंस BIOLOGY के पूछे जा चुके हैं, वो भी मैं अभी आपको सॉल्व कराऊंगी कि जीएस के भी क्वेश्चन जिसमें उसमें जो BIOLOGY के क्वेश्चन है उसको भी हम लोग देखेंगे। तो देखिए पहला सेक्शन ये जीएस का है, ठीक है, और पहले सेक्शन में ये वाली चीज़ यहाँ पे BIOLOGY का जो पोर्शन है इसमें देखिए पहला ही क्वेश्चन BIOLOGY का है। ये पहला क्वेश्चन BIOLOGY का यहाँ पे दिया हुआ है, which one of the following is correctly matched, पूछ रहा है कौन सा करेक्ट मैच है। अब यहाँ पे देखिए ये चीज़ ऑक्सीजेनिक फोटोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म कौन होते हैं, तो हमने आपको बताया हुआ है फोटोसिंथेसिस पढ़ाते टाइम कि जितने भी हायर प्लांट्स होते हैं वो तो ऑक्सीजेनिक होते हैं, लेकिन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स लाइक बैक्टीरिया वगैरह कैसे होते हैं, एनॉक्सीजेनिक होते हैं। ये मेरा पढ़ा हुआ है वीडियो फोटोसिंथेसिस का पहला ही लेक्चर यूट्यूब पे, उसको आप देख सकते हैं। तो ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म एनॉक्सीजेनिक है। फिर दिया है photosynthetic organism carry out respiration only in light, ऐसा कुछ नहीं है, जो भी फोटो फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म है केवल लाइट में ही फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं, डार्क में भी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है। ठीक है, तो नहीं, इनके कहने का मतलब carry out respiration only in light, नहीं भाई, क्यों रेस्पिरेशन क्या केवल लाइट में होगा? नहीं, लाइट में ही रेस्पिरेशन नहीं होता, रेस्पिरेशन एक लाइट इंडिपेंडेंट प्रोसेस भी है। ओके, ये भी गलत है। फिर पूछ रहा है नाइट्रोजन गैस एक अनस्टेबल फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन है, नहीं भाई, ये एक स्टेबल फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन है। एनामॉक्स, एनामॉक्स ये नाइट्रोजन फिक्सेशन वाले चैप्टर में हम लोग पढ़ते हैं। एनामॉक्स का मतलब होता है conversion of nitrate to gaseous nitrogen, ये बिल्कुल सही है। ये नाइट्रोजन फिक्सेशन कभी हम आप लोगों को पढ़ाएंगे तो वहां पे ये चीज हम लोग देखेंगे, एनामॉक्स का मतलब यही होता है। अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट अगला क्वेश्चन क्या है। यहाँ से आपको ये सब आपके जीएस के क्वेश्चन है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, जीएस का क्वेश्चन है ये। और फिर इसमें हम देखते हैं BIOLOGY का क्वेश्चन थोड़ा सा हम ढूंढ रहे हैं, ठीक है, BIOLOGY का क्वेश्चन कौन कौन सा है उसको देख लेते हैं।
हाँ यहाँ पे देखिए change in the base sequence, ये क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन है। Base sequence within the gene is called as mutation. तो जीन के अंदर अगर कोई बेस सीक्वेंस हो जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं, उत्परिवर्तन कहते हैं, म्यूटेशन। ये तो डायरेक्ट है। ये भी क्वेश्चन देखिए BIOLOGY का है, तेरहवां question, which of the following is not correctly matched. अब विटामिन डी आपको पता है रिकेट्स हो जाता है बच्चों में, ये तो करेक्टली मैच्ड है। विटामिन के एंड स्टरिलिटी से रिलेटेड है, नहीं भाई स्टरिलिटी से रिलेटेड विटामिन के नहीं है, विटामिन ई माना जाता है स्टरिलिटी से रिलेटेड। तो ये जो है नॉट पूछा है तो ये चीज हो गया। थायमीन या थियामीन बेरी बेरी, जिसको विटामिन बी वन कहते हैं आप, ठीक है। और ये जो हो गया आपका नियासिन पिलाग्रा डिजीज, ये सही है, ठीक। तो पूछ रहा है कि कौन सा इनकरेक्ट है, ओके, ये चीज आपको समझ में आनी चाहिए। आइए नेक्स्ट, विटामिन के किससे रिलेटेड होता है? तो विटामिन के रिलेटेड होता है ब्लड क्लॉटिंग से रिलेटेड होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट, BIOLOGY के क्वेश्चन ही देख रहे हैं हम लोग। BIOLOGY के क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या पूछ रहा है, कहाँ गया, एक दो क्वेश्चन शायद और, हाँ देखिए ये क्वेश्चन है, the sweet taste is detected by the following part of the tongue. आज ही सुबह मैं एलटी वाले स्टूडेंट्स को पढ़ाई थी कि जब टंग का सबसे एंटीरियर पार्ट होता है वो स्वीट के लिए, और मैंने उनको याद करने का ट्रिक भी बताया था, और सबसे पोस्टीरियर पार्ट बिटर के लिए। तो हमने कहा था पहले मीठा बोलिए फिर कड़वा बोलिए, ठीक है, बिटर। तो सबसे एंटीरियर पार्ट स्वीट के लिए होता है, सबसे पोस्टीरियर पार्ट बिटर के लिए होता है। तो एकदम आप टिप लिखेंगे इसको, ठीक। आज ही सुबह मैंने ये चीज पढ़ाया था, ओके। फिर क्या है, कुछ और क्वेश्चन BIOLOGY के हों तो देख लेते हैं इसको। देखिए शायद अब नहीं है। हाँ, ये मैंने कल परसों ही जीआईसी के स्टूडेंट ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि कैंसर को थोड़ा सा बता दे दीजिए, जीआईसी एग्जाम खत्म हो गया है, फिर भी मैंने कैंसर उनको डिटेल में पढ़ा दिया था। तो मैंने वहाँ पे ये बात बताई थी, which of the following represents most commonly found cancer in the world. तो हमने कहा था सबसे ज़्यादा कैंसर कौन सा होता है, कार्सिनोमा होता है। कैंसर ऑफ एपिथेलियल टिश्यूज के कैंसर को हम लोग क्या कहते हैं, कार्सिनोमा। 80 से 85%, ये बात मैंने अभी 2 से 3 दिन पहले ही पढ़ाई थी। कार्सिनोमा सबसे मोस्ट कॉमन कैंसर होता है, ठीक है। सार्कोमा क्या है, हमने कहा था sarcoma is the cancer of solid connective tissue. जितने भी सॉलिड कनेक्टिव टिश्यू है, चाहे वो बोन हो चाहे कार्टिलेजेस हो, उनके कैंसर को हम लोग सार्कोमा कहते हैं। लिम्फोमा क्या है भाई, लिम्फेटिक ऑर्गन के कैंसर को लिम्फोमा कहते हैं। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी हमने अभी ही कराया था। फिर देखते हैं हम इसमें 35 और तो बायो के क्वेश्चन नहीं दिख रहे हैं यहाँ पे।
सुभाष चंद्र बोस, ठीक। अब आ जाते हैं हम ये BIOLOGY सेक्शन में आ जाते हैं। देखिए अब मैं कहूँगी तो बहुत लोगों को बुरा लगेगा, मैम कह रही थी हमने पढ़ाया, हमने पढ़ाया, भाई एक महीने में पढ़ाया है हमने और वाकई में पढ़ाया है, तो देख लीजिए मेरे वीडियो भी पड़े हुए हैं। मैंने आप लोगों को माइक्रोबायोलॉजी का एक पूरा का पूरा वन शॉट दिया है जिसमें मैंने वायरस, बैक्टीरिया, फाइटोप्लाज्मा, ठीक है, और ये सारी चीज़ें मैंने एक वीडियो में, वो यूट्यूब पे मेरा लेक्चर पड़ा हुआ, उसमें ये चीज़ मैंने आपको बताई थी, little leaf of brinjal, little leaf of brinjal ये किससे कॉज होता है, तो मैंने बताया था फाइटोप्लाज्मा, देख लीजिएगा वहां पे, ठीक, phytoplasma. Largest and flightless two toes bird, तो ये तो सबको पता होगा, ostrich. Tropical plant like sugar cane show high efficiency of carbon dioxide fixation because of, ये भी बात मेरे, मैंने फोटोसिंथेसिस पढ़ाया है, वो उसके दोनों लेक्चर पड़े हुए यूट्यूब पे, वहां पे देख लीजिएगा। हमने बताया था जो सी फोर प्लांट होते हैं उसमें हैच एंड स्लैग पाथवे होता है, ठीक है, और इसमें हमने कहा था ये high efficiency of tropical plant like sugar cane, so high efficiency of carbon dioxide fixation, इसमें हाई एफिशिएंसी क्यों होती है कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स करने की, ये बात भी मैंने बताई थी, क्योंकि यहाँ पे फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, जहाँ पे सी थ्री साइकिल हो रही है वहाँ पे रुबिस्को प्रेजेंट होता है, वहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, रुबिस्को प्रेजेंट होता है। तो जहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है वहाँ पे रुबिस्को प्रेजेंट होता है। कौन सी सेल में, मीजोफिल सेल में कि बंडल सीड सेल में, बंडल सीड। ये सारी चीज मैंने बताई भी थी, तो इसीलिए क्योंकि ये सी फोर प्लांट है शुगर केन, यहाँ पे हैच एंड स्लैग पाथवे होता है। ये चीज भी मैंने पढ़ाया हुआ है, species that maintain composition of, जब मैं इकोलॉजी पढ़ा रही थी तो मैंने बताया था ऐसी स्पीसीज जो पूरी कम्युनिटी के कंपोजिशन को मेंटेन करता है उसको हम की स्टोन स्पीसीज कहते हैं, बताया भी था मैंने, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, द एल्केलॉइड कॉल्चिसीन, जो कि हमने कहा था माइटोटिक पॉइजन होता है, पॉलीप्लॉइडी को कॉज करता है। कॉल्चिकम ऑटमनेल से इसको ऑब्टेन किया जाता है और उसके किस पार्ट से, तो ड्राइड कॉर्म ऑफ कॉल्चिकम, ठीक। और ये लिलिएसी फैमिली का मेंबर होता है, ये भी हम लोग जब फैमिली पढ़ रहे थे तो ये बात मैंने बताया था, ठीक। The function of nictitating membrane in the frog, क्योंकि देखिए हम लोगों में निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन वेस्टिजियल हो चुका है, लेकिन हमसे पहले जो एक्वेटिक एनिमल थे उनमें निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन पाया जाता था और वो क्या करते थे, आंखों में पानी जाने से या आंखों को मॉइस्चर से रोकते थे, ठीक है। अभी हम क्या है, हम टेरेस्ट्रियल हो चुके हैं, तो हमारे में निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन क्या हो चुका है, कैसा हो चुका है, we can say vestigial. तो protection and moistening of eye, ठीक है, protection and moistening of eye, function of nictitating membrane. Vestigial tissue only with no specific function. और फ्रॉग में पूछ रहा है ना फोकसिंग ऑफ लाइट, ये सारी चीज, ठीक है, ये चीज होगा। आगे देखते हैं, which of the following is called tree fern. Tree fern ये टेरिडोफाइटा में हमने बताया हुआ है। ट्री फर्न कौन है भैया? साइथिया, साइथिया ट्री फर्न है। Which plant show velamen layer in the root. Root में वेलामेन लेयर एक्चुअली वेंडा में होता है। किसमें होता है? वेंडा में होता है। ओके, अब आते हैं आर्किड और वेंडा दोनों में होता है। तो आर्किड मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया है, वेंडा शायद मैंने नहीं बताया था। Camels are found in Asia but related llamas in the Andes. This is an example. आप थोड़ा सा मुझे यहाँ पे कंफ्यूजन है, मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहती हूँ, मुझे क्या लग रहा है ये भी नहीं बताऊंगी, तो आप लोग थोड़ा सा इसको कमेंट में आ, आ, जो है कमेंट करके बता दीजिएगा। Which of the following organism budding is commonly found? Very simple, hydra में बडिंग होती है, ये बात सबको पता है, ठीक, एक्सटर्नल बडिंग होती है हाइड्रा में। Which of the following animal is primarily poikilothermous? तो मैंने आपको कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड का वीडियो भी बनाया हुआ है, देख लीजिएगा आप। कोल्ड ब्लडेड मतलब पोइकिलोथर्मस, जिनका बॉडी का टेम्परेचर सराउंडिंग के टेम्परेचर के साथ साथ चेंज होता रहता है। उसमें मैंने आपको बताया था फिशेस, एम्फीबियन और रेप्टाइल्स होते हैं। जो वार्म ब्लडेड होते हैं वो बर्ड्स और मैमल होते हैं। तो ये रेप्टाइल इसमें लिजर्ड है, इसको आप, ये क्या है, बर्ड है, ये मैमल है, ये भी मैमल है, तो रेप्टाइल यहाँ पे आ गया। Very simple, covered smut of barley disease is caused by Ustilago hardii. ये क्या है? Ustilago hardii. Okay, next है binomial system of nomenclature is produced by, सबको पता है, सिंपल सी बात है ये, यहाँ पे आप कार्ल लीनियस लिख देंगे। Which is the example of bast fibre, कराया हुआ क्वेश्चन है। बास्ट फाइबर मैंने कहा था, कई तरीके के मैंने फाइबर आप लोगों को पढ़ाए थे, बास्ट फाइबर, सरफेस फाइबर, ठीक है, मैंने कहा था surface fibre cotton, Gossypium species जो कि सीड और फ्रूट के सरफेस से निकलता है। बास्ट फाइबर उसको कहेंगे जो सेकेंडरी फ्लोएम से जनरली निकलता है, या उसको हम कहते हैं बास्ट फाइबर। और उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है जूट, क्योंकि कॉटन फाइबर तो आपका ये हो गया, कॉटन फाइबर क्या हो गया, सरफेस फाइबर। क्वायर क्या है भाई, तो ये तो मीजोकार्प नारियल से ऑब्टेन किया जाता है, अभी जीआईसी में ये पूछा गया था, ठीक।
Which of the following are the source of ATP in human muscle contraction? तो ह्यूमन मसल कॉन्ट्रैक्शन में एटीपी का सोर्स क्या-क्या है? तो आप कहेंगे कि यहाँ पे ग्लाइकोजन भी है, एरोबिक सेलुलर रेस्पिरेशन भी है और आर्जिनिन फॉस्फेट भी है शायद, ठीक है। तो हम इसको कहेंगे कि ये क्रिएटिन फॉस्फेट इन्वर्टिब्रेट्स में होता है, इन्वर्टिब्रेट्स में होता है, ये मसल कॉन्ट्रैक्शन का, अ, टॉपिक है। तो ये 1 3 4 हो जाएगा, आई थिंक 1 3 4, ठीक। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। Oil bodies are present, very simple question. Oil bodies बताया हुआ क्वेश्चन है कि जो, अ, मार्केंसिया होता है उसमें ऑयल बॉडी पाया जाता है, और मार्केंसिया कहाँ पे होता है, लीवर वर्ट में, ठीक है। तो ये हो जाएगा। फिर ये भी क्वेश्चन हमने कराया हुआ है, क्लैडोड, फिल्लोड, फिल्लोक्लैड, ये तो अभी जब हम लोग लीफ स्टेम और ये सब पिछले एग्जाम में, जीआईसी एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आ चुका है। तो हमने कहा था देखिए फिल्लोड क्या होता है, पिटियोल का मॉडिफिकेशन होता है ऑस्ट्रेलियन एकेसिया में, क्लैडोड किसमें है, रस्कस में, फिलोक्लैड किसमें है भाई, ओपुंसिया में है, न्यूमेटोफोर जो रेस्पिरेटरी रूट राइजोफोरा में है। तो इसको मैच करा लीजिए, इसको मैच करा लीजिए, ठीक। आइए next, an example of enucleated cell in plant is, plant में कौन सा सेल जिसमें न्यूक्लियस नहीं होता? वेरी सिंपल क्वेश्चन, न्यूक्लियस पढ़ाते टाइम बताया था मैंने, mature sieve tube cell. Sieve tube cell angiosperm में होता है, जबकि जिम्नोस्पर्म में सीव सेल पाया जाता है, उसको एल्ब्यूमिनस सेल भी कहते हैं, ठीक। आइबेरिस अमारा, ये भी अभी हमने फैमिली पढ़ाया था, कैंडी टफ्ट ये हमारा किसका होता है, आ, ये हमारा होता है क्रूसीफेरी का, किसका, क्रूसीफेरी का, मस्टर्ड फैमिली का है ये, ओके। ये भी क्वेश्चन एकदम इन्वर्टिब्रेट्स का वन शॉट लिया था मैंने, तो वहां पे भी मैंने ये चीज आपको बताई थी। देखिए स्कोलियोडॉन डॉग फिश है, क्या पूछ रहा है, करेक्टली मैच्ड, और टारपीडो इलेक्ट्रिक रे है, ये तो गलत है, लेबियो रोहू ये तो फिश है, टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स कहते हैं इसको, तो ये भी गलत है, तो ये सही है स्कोलियोडॉन, ठीक। Heart beat is under the control of following, मेरा वीडियो भी पड़ा हुआ है हार्ट रेगुलेशन ऑफ हार्ट, तो उसमें हमने आपको बताया हुआ है कि हार्ट नर्वस कंट्रोल भी होता है, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक, और हार्मोन में हमने कहा था एड्रिनल मेड्यूला के हार्मोन और थायराइड ग्लैंड के हार्मोन भी इसको रेगुलेट करते हैं। तो ये क्या है, हार्ट बीट किसके कंट्रोल में भाई, नर्वस भी एज वेल एज हार्मोनल, सब पढ़ाया हुआ है, देख लीजिए आप इसको ध्यान से देखिए। Which of the following is schizocoelom, मेरा यूट्यूब पे पहला या दूसरा लेक्चर जो एनिमल क्लासिफिकेशन वाला वीडियो है उसमें जाके देखिए, एकदम बढ़िया से मैंने बताया साइजोसिलोम, एंटेरोसिलोमेट कौन कौन से हैं, प्रोटियोस्टोम कौन है, ड्यूट्रोस्टोम। तो मैंने कहा था जो एनिलीडा मोलस्का और आर्थ्रोपोडा ये साइजोसिलोमेट हैं, ठीक है, साइजोसिलोमेट है। वहां पे जाके वीडियो ओपन करिएगा, उसमें आपको तुरंत मिल जाएगा। Animal classification by Anju Maurya डालेंगे, वो आपके लिए बहुत ज़रूरी वीडियो भी है। अगर आप वो चीज़, इसीलिए मैंने सबसे पहला वीडियो वही बनाया था, एनिमल का क्लासिफिकेशन, और उससे बहुत सारे क्वेश्चंस हर बार पूछे जाते हैं, उसको आप देख सकते हैं, ठीक। कोकेन, ये अब देखिए मैं बार बार आपसे कहती हूँ ना, हमें एनसीईआरटी पढ़ना क्यों जरूरी है, एनसीईआरटी पढ़ना क्यों जरूरी है, क्योंकि एनसीईआरटी में जो ड्रग वाला टॉपिक है उसमें Erythroxylum coca, native to South America, South America का प्लांट है ये एरिथ्रोजाइलम कोका, कोकेन, इसी से ऑब्टेन किया जाता है, जो कि डोपामाइन को इनहिबिट करता है हमारी बॉडी में, ठीक है। ये चीज एकदम एनसीईआरटी से लिया गया है। अब देखिए, अब मैंने जब एनिमल टिश्यू आपको पढ़ाया था, याद करिए जो भी स्टूडेंट मेरा कोर्स परचेज कर चुके हैं, जब मैंने उनको एनिमल टिश्यू पढ़ाया था तो मैंने कहा था जो, जो एम्ब्रियो होता है वहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टाइप का टिश्यू पाया जाता है, अम्बिलिकल कार्ड, जिसको वार्टन्स जेली कहते हैं। बताया है मैंने, मेरा एनिमल टिश्यू वाला चैप्टर जो लोग पढ़ चुके हैं उनको देख सकते हैं, ठीक है। Which of the following is not correctly matched, अब इसमें पूछ रहा है भाई इसमें कौन करेक्टली मैच्ड नहीं है। अब ये मैंने जब टेरिडोफाइटा पढ़ा रही थी तो मैंने कहा था उसमें ट्रेबेक्युलेट पाया जाता है, ये तो बिल्कुल सही है सिलेजिनेला में। जामिया पिग्मिया स्मॉलेस्ट जिम्नोस्पर्म है, बिल्कुल सही है। साइकस रिवोल्यूटा में विंग्ड पॉलन ग्रेन नहीं है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि पाइनस में विंग्ड पॉलन ग्रेन पाया जाता है। मोनोट्रापा एक सेप्रोफाइटिक है, ये भी सही है। तो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये वाला नॉट करेक्टली मैच्ड पूछा है तो आपको ये देखना होगा। ओके, पिछली बार क्या हुआ था <laughs> मैं मतलब बहुत जल्दी जल्दी में क्वेश्चन सॉल्व करा रही थी, तो मैं कभी नॉट नहीं देखी, कभी करेक्ट नहीं देखी, तो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे गलत हो गए थे। तो बहुत कमेंट भी हमको कुछ लोगों ने, जैसे 99% लोग तो बहुत हमेशा फेवर में रहते हैं, लेकिन 1-2% लोग कि तुम्हें आता नहीं है तो सॉल्व क्यों कराती हो, आता नहीं तो पढ़ाती क्यों हो। तो भाई अब मुझे देखना पड़ता है कि कौन नॉट लिखा है कौन करेक्ट लिखा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, आ, साइकस में ये भी बात हम लोग पढ़ चुके हैं कि साइकस में inverted omega shape vascular bundle कहाँ पाया जाता है, रैकिस में पाया जाता है, ठीक। Inverted omega shape vascular bundle होता है, ठीक है। Which of the following is not an application of PCR, पढ़े हैं हम लोग पीसीआर का एप्लीकेशन पढ़ चुके हैं बायोटेक्नोलॉजी में। डायग्नोसिस ऑफ पैथोजन, पेरेंटल, अब बताइए पीसीआर हमने ये भी बताया है कि पीसीआर को हम लोग कहाँ यूज करते हैं, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में भी यूज करते हैं, बिल्कुल सही है। मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में पीसीआर और एलाइजा यूज करते हैं, हमने बायोटेक्नोलॉजी में इस चीज़ को पढ़ाया हुआ है, पढ़ाया है, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। पेरेंटल डायग्नोसिस बिल्कुल सही है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग बिल्कुल सही है, डीएनए रिपेयर में नहीं करते इसका एप्लीकेशन, तो ये वाला ऑप्शन जो है, जो है कह रहा है ये सही हो जाएगा।
अब, अब किसी को कोई शक हो भाई तो देख लीजिएगा, मैं कह रही हूँ सारी चीज़ें पढ़ाई हुई आई हैं। जिन्होंने भी GIC course, crash course purchase किया होगा उनका पेपर अच्छा हुआ होगा, ठीक। देखिए metal involve in the stomatal regulation पढ़ाया है कि नहीं मैंने? मैंने कहा था पोटेशियम आयन जो होता है, ये वीडियो पड़ा हुआ भी है, आप देख सकते हैं। मेरा पहला ही ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट वाला जो वीडियो है यूट्यूब पे है, उसमें दूसरे लेक्चर में स्टोमेटा की क्लोजिंग और ओपनिंग मैंने बहुत अच्छे से बताया हुआ है। मैंने कहा था पोटेशियम आयन इन होता है तो स्टोमेटा क्लोज हो जाता है, ठीक है, सॉरी स्टोमेटा ओपन हो जाता है, और पोटेशियम आयन का आउट होता है तो स्टोमेटा क्लोज हो जाता है। ये भी मैं बात बता चुकी हूँ। और साथ ही साथ मैंने एक चीज़ और बताया था, कभी आपसे हार्मोन पूछता है तो कौन सा हार्मोन जो है स्टोमेटा के क्लोजिंग और ओपनिंग में रोल प्ले करता है, तो ओपनिंग में आ, ये हमने कहा था साइटोकाइनेसिस ओपनिंग में, के sorry cytokinin, cytokinin stomatal opening और एब्सिसिक एसिड स्टोमेटल क्लोजिंग में। तो ये चीज़ पढ़ा चुके हैं हम। ओके, आगे चले। How many teeth animal kingdom में पढ़ाया मैंने, पाइला, ये तो बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, सेवन, एक रो में सेवन टीथ होते हैं। ये which of the following layer integument give rise to the gland and keratinized structure in rabbit. Actually ये इसका आंसर मेरे ख्याल से स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम होना चाहिए, स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम होना चाहिए। जब हम लोग स्किन का स्ट्रक्चर पढ़ते हैं जिसमें आ, क्या पाया जाता है, नॉन केराटिनाइज्ड, जो हम लोगों की स्किन होती है वो कैसी होती है, केराटिनाइज्ड होती है, ठीक है। तो इसमें ये चीज़ सही होनी चाहिए, स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम, ठीक है। तो मैक्सिमम कार्बन रिजर्वायर, फिर से ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, देखिए मैं बार बार कहती हूँ एनसीईआरटी को भूलना नहीं है। Maximum carbon reservoir are found in the ocean, ये आंसर सही होना चाहिए, ओशियन। बाईवॉल्व विच स्ट्रक्चर हमने कहा था इसमें यूनियो वाला बाईवाल्विया, ठीक है, बाईवाल्विया मैंने आपको पढ़ाया था। पर्ल किस लेयर से ऑब्टेन करते हैं, तो नैक्रियस लेयर, ये डायरेक्ट क्वेश्चन मैंने लिखवाया है, हमने कहा था इंपॉर्टेंट भी है। अब जब मैं फंजाई आपको पढ़ा रही थी, मेरा वीडियो पड़ा हुआ है उस पर, मैंने कहा था फंजाई में white rust of crucifer is caused by, तो हमने कहा था एल्ब्यूगो कैंडाइडस, ठीक है, उसका दूसरा नाम सिस्टोपस कैंडाइडस है। ये फाइटो क्या नाम है उसका, फाइकोमाइसिटीज का मेंबर है, किसका, फाइकोमाइसिटीज का। Okay, which of the following cell would likely to found be tissue lining the organ that produce and release mucus. Simple सी बात है, जब एनिमल टिश्यू में पढ़ा रही थी तो मैंने कहा था एक यूनिसेलुलर ग्लैंड होती है। जब मैंने ग्लैंड पढ़ाया था तो मैंने आपको कहा था यूनिसेलुलर ग्लैंड और मल्टी सेलुलर ग्लैंड होती है। तो यूनिसेलुलर ग्लैंड का एग्जाम्पल हमने गोबलेट सेल बताया था। मैंने कहा था गोबलेट मतलब जो दारू की बोतल होती है वैसा, ठीक है, ऐसा स्ट्रक्चर होता है, यूनिसेलुलर ग्लैंड है जो कि म्यूकस सिक्रेट करते हैं। Okay, यही चीज हमने बताया था। In mammalian testis androcytes are produced, भाई इसमें भी मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है। I think, I think आपको क्या लगता है ये बताइएगा। एक्चुअली एंड्रोसाइट्स जो मतलब स्पर्म बनाने वाली सेल्स, स्पर्म बनाने वाली सेल्स क्या होगी, ये तो हो जाएगी स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्म मदर सेल्स। तो I think यही है। अब मैं लिख भी दे रही हूँ, थोड़ा सा कंफ्यूजन है, आप बताइएगा, क्योंकि सर्टोली सेल्स तो देखिए, सर्टोली सेल्स तो नर्सिंग सेल होती हैं, या इसको हम सस्टेंकुलर सेल्स भी कहते हैं, नर्सिंग सेल्स होती हैं, स्पर्म को फूड प्रोवाइड करती हैं। इंटरस्टिशियल सेल्स या इसको लेडिक सेल्स भी कहते हैं, ये मैंने पढ़ाया हुआ है। तो हमने कहा था ये प्रोड्यूस करती हैं टेस्टोस्टेरोन। क्या प्रोड्यूस करते हैं? टेस्टोस्टेरोन। और इस किसके प्रेजेंस में? तो हमने कहा था एलएच की प्रेजेंस में। और मेल में एलएच को आईसीएसएच भी कहते हैं, इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है। तो ये बात हमने बताई है। स्पर्मेटोसाइट्स, स्पर्मेटोसाइट तो फिर स्पर्मेटोगोनिया आगे चल के प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनाता है। तो मुझे ये लग रहा है option number B. Okay, next आते हैं हम लोग। When pollination takes place between, uh, flower, uh, between flower born by two different plant of the same species process. अब इसका मैंने एकदम सिंपल सा एक वीडियो डाला हुआ है यूट्यूब पे, पॉलिनेशन टाइप्स, आप देख सकते हैं मेरा नाम सर्च करके पॉलिनेशन टाइप, वहाँ पे मैंने ऑटोगैमी, एलोगैमी, जीटनोगैमी सब पढ़ाया आपको, और बताया हुआ भी है कि सबसे पहली बार different pollen grains same species, same species हो लेकिन प्लांट डिफरेंट हो, इसको हम जीनोगैमी कहते हैं। क्या कहते हैं? जीनोगैमी कहते हैं। जीटोनोगैमी का मतलब फ्लावर डिफरेंट हो प्लांट सेम हो। हमने कहा था अगर प्लांट सेम है और फ्लावर सेम है, मतलब मेल और फीमेल दोनों एक ही में है, तो ये तो ऑटोगैमी होगा। प्लांट एक ही है, फ्लावर डिफरेंट है, तो ये तो जीटनोगैमी होगा। लेकिन मेल फ्लावर अलग है, मेल प्लांट अलग है, फीमेल प्लांट अलग है, तो इसको जीनोगैमी कहेंगे। Two different plant of the same species, ठीक। अब ये, ये भी हमने आपको मॉलिक्यूलर BIOLOGY में ये क्वेश्चन पढ़ाया है। देखिए मॉलिक्यूलर BIOLOGY का भी हम लेक्चर आपको दे चुके हैं, पढ़ा चुके हैं। टर्मिनेशन, ट्रांसलेशन, ट्रांसक्रिप्शन और डीएनए रेप्लिकेशन। हमने बताया था डीएनए रेप्लिकेशन जो जो, अ, इंस्टॉलमेंट में होता है, ओकाजाकी फ्रेगमेंट कहते हैं उसको, कहते हैं ना। लैगिंग स्ट्रैंड पे प्रोड्यूस होता है, लीडिंग और लैगिंग स्ट्रैंड दोनों बताया था मैंने आपको, ओकाजाकी फ्रेगमेंट पे होता है। टर्मिनेशन और ट्रांसलेशन की अगर बात कर रहा है तो ट्रांसलेशन मतलब प्रोटीन सिंथेसिस। प्रोटीन सिंथेसिस को शुरुआत कौन करता है? हमने कहा था सबसे पहली प्रोसेस होती है एमाइनो एसाइलेशन। प्रोटीन सिंथेसिस में चार स्टेप बताया था, amino acylation, chain initiation, chain elongation और चेन टर्मिनेशन, ठीक है। चलिए टर्मिनेशन पूछ रहा है, टर्मिनेशन पूछ रहा है तो हमने कहा था यहाँ पे टर्मिनेशन के लिए रिलीज फैक्टर आता है, बताया था कि नहीं बताइए, जितने लोग हम पढ़ चुके हैं मैं उनसे बात कर रही हूँ, सब बताया था मैंने।
और फिर ट्रांसक्रिप्शन मतलब ये ट्रांसक्रिप्शन मतलब डीएनए से आरएनए बनना, तो आरएनए पॉलीमरेज, तो इसको मैच करा लीजिए, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब देखिए, जो जब मैं फंजाई आपको पढ़ा रही थी, मेरा वीडियो भी यूट्यूब पे है, पब्लिक है, तो हमने कहा था एर्गॉट फंजाई, ये तो बहुत पेट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। एर्गॉट फंजाई किससे, एर्गॉट फंजाई किसको कहते हैं? क्लेविसेप्स परप्यूरिया को, जो कि राई प्लांट का पैरासाइट है, ये बताया था मैंने, एस्कोमाइसिटीज का मेंबर है, है ना। तो क्लेविसेप्स सिंपल सा क्वेश्चन है। फिर इसको मैच करा लीजिए, इसको मैच आप आराम से करा सकते हैं। मैंने पाइला बताया था, गैस्ट्रोपोडा बताया था, पॉलीचीटा नेरिस हो गया, इंसेक्टा लेपिस्मा, ये जब मैं आपको लेपिस्मा पढ़ा रही थी वहाँ पे मैंने आपको इंसेक्ट में भी ये चीज़ बताया हुआ है। जब मैं फिर वो फॉल्स फिशेस का जो मैंने कोड बताया है उसमें भी इसका जिक्र है, तो आप इसको मैच करा सकते हैं। ओके, इसको मैच करा लीजिए। देखिए next, which of the following is not a flight muscle, इसमें मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, आप लोग प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। अभी मैं नहीं बताना चाहती हूँ कि मुझे क्या लग रहा है, आप लोग इसको कमेंट में बता दीजिएगा, वरना मैं बता दूंगी। ओके चलिए, how many types of food webs are found in the nature. Actually ये मैंने अभी उसमें पढ़ाया था आप लोगों को, दो टाइप का फूड चेन, वो दो टाइप के फूड वेब भी है, ग्रेजिंग और डेट्राइटस। अभी अभी पढ़ाया था मैंने बूस्टर सीरीज में, आप लोग उसको देख भी सकते हैं। तो ये दो तरीके के नेचर में फूड वेब या फूड चेन होते हैं, ग्रेजिंग फूड चेन और डेट्राइटस, ये मैंने अभी बूस्टर सीरीज में पढ़ाया था। ये क्वेश्चन पाइला से बहुत ज़्यादा, प्रॉन का ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। In which of the following appendages of prawn the podobranch is attached, पूछा भी जा चुका है पहले भी ये, सेकेंड मैक्सिलीपीड। इसका आंसर क्या होगा? सेकेंड मैक्सिलीपीड। अब आते हैं, ये क्वेश्चन आपका इकोनॉमिक बॉटनी से पूछ दिया है, अभी मैंने जल्दी इकोनॉमिक बॉटनी पढ़ाया था। कार्डेमन्स, कार्डेमेम, कार्डेमम होगा, ठीक है। इसका फैमिली पूछ रहा है, सबका फैमिली थोड़ा सा याद करना डिफिकल्ट होता है, लेकिन फिर भी वहाँ पे मैंने जो आपको डेटा दिया था विद फैमिली दिया था। जिंज जिंजी बरेसी एकदम सही है, पेपर पिपरेशी कहा था मैंने, तेज पत्ता लारेसी और क्लोव मिर्टेसी, ये एकदम सही है, सब एकदम मैच है, ठीक। तो पहला ही ऑप्शन इसका सही होगा। अब आइए नेक्स्ट, सेंट्रोलेसिथल एग। अभी भी एग का टाइप ऑफ एग और टाइप ऑफ क्लीवेज जो हमेशा मैं कहती हूँ, वो वीडियो मेरा पड़ा हुआ है यूट्यूब पे, आप देख भी सकते हैं। मैंने पढ़ाया था आपको सेंट्रोलेसिथल एग किस में होता है, इंसेक्ट में होता है। किस में होता है? इंसेक्ट में। फॉलोइंग एनिमल नेवर रीजनरेट, तो देखिए रीजनरेशन हाइड्रा में भी होता है, प्लेनेरिया जिसको हमने डुजेसिया कहा था, पढ़ाया था डुजेसिया, ठीक है। टर्बलेरिया का मेंबर है, टर्बलेरिया हमने पढ़ाया था, फ्री लिविंग, फ्री लिविंग प्लेटीहेलमिन्थीस जब हम लोग कर रहे थे तो, और फिर लीचे, लीच, न्यूट, न्यूट मतलब जो सैलामेंडर और न्यूट होते हैं उसमें भी रीजनरेशन होता है, लीचेस में नहीं होता, तो इसका आंसर लीचेस होना चाहिए, ठीक है, रीजनरेशन लीचेस में नहीं होता। Who has discovered double fertilization, एकदम डबल फर्टिलाइजेशन कराते टाइम मैंने पहली ही लाइन कही थी नवाशीन, ठीक है, बताया था मैंने नवाशीन ने डबल फर्टिलाइजेशन को डिस्कवर किया था। तो बताइए कौन सा क्वेश्चन नहीं पढ़ाया गया है एक महीने के कोर्स में, जीआईसी के एक महीने के कोर्स में, एक महीने भी नहीं 25 दिन के कोर्स में मैंने सब कुछ पढ़ाने की कोशिश की और लगभग अभी जीआईसी से लेके अभी ये ASHRAM PADDHATI चल रहा है, सारे क्वेश्चंस मिले हैं, सारे क्वेश्चन में। ऐसा तो नहीं है कि मैं यहाँ पे, मैं ये वीडियो पब्लिक भी होगा, हमारे स्टूडेंट जिन लोगों ने हमसे पढ़ा हुआ है अभी, अच्छा हाँ उनको मैं बता दूँ कि बहुत लोग का मैंने रिक्वेस्ट देखा है कि जीआईसी का भी, क्योंकि जीआईसी ख़त्म हो जाने के बाद भी आपके कोर्स का जो ड्यूरेशन था उसको 5 अक्टूबर तक किया गया था, ठीक है, कि 5 अक्टूबर तक, क्योंकि बहुत सारे लोग उत्तराखंड के हैं तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया था कि मैम हमारा ड्यूरेशन थोड़ा बढ़ा दीजिए। अभी 2-4 बच्चे हैं जो बहुत बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि उनका जो कोर्स उत्तराखंड के एग्ज़ाम शायद 18 या 20 तारीख तक है, तो हमने विचार किया है कि एक्चुअली हमें बस पैसे से मतलब नहीं है, मैं आ, हमेशा आप लोगों के बारे में सोचती हूँ, उनकी रिक्वेस्ट है तो उनकी रिक्वेस्ट के बेसिस पे हम कोर्स का ड्यूरेशन बढ़ा के 25 अक्टूबर तक कर देते हैं, ठीक है। 25 अक्टूबर के बाद वो वहाँ से कोर्स डिलीट हो जाएगा, तो आपके जीआईसी के बाद भी वो एक महीने 10 दिन या एक महीने 5 दिन तक वो कोर्स है, आप उसका बेनिफिट ले सकते हैं। 25 अक्टूबर तक कोर्स है, आप जितना पढ़ना चाहें उसमें पढ़ लीजिए। और ये 100% सत्य है कि वो कोर्स शायद ही इतने कम टाइम में, अगर आप किसी भी टाइप का एग्ज़ाम देते हैं एक्सेप्ट CSIR, CSIR को छोड़ के किसी भी तरीके का बायोलॉजिकल एग्ज़ाम देते हैं, 25 दिन का कोर्स और इतना मैसिव जो उसमें सारी चीज़ें, हर एक टॉपिक का कंप्लीट लेक्चर पड़ा हुआ है, कंप्लीट लेक्चर पड़ा हुआ है, वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही यूज़फुल है। तो मैं ये चीज़ देखते हुए कि मतलब जो लोग इतना इंटरेस्ट लिए, इतने सारे बच्चे, जितना सोचा नहीं गया था उससे कई गुना ज़्यादा बच्चे ऐड हुए हैं उस पर, और उसका मैं ड्यूरेशन हम लोग बढ़ा देते हैं, 25 अक्टूबर तक कर देते हैं, क्योंकि बहुत लोग का किसी का 24 को एग्ज़ाम है, किसी को 18 का, किसी का 18 तक है। तो हम आ, मैंने विचार किया है कि पढ़ाने का क्या मतलब है अगर आप लोग एग्ज़ाम तक ना पढ़ पाएँ या एग्ज़ाम ना दे पाएँ, तो अगर आपका एग्ज़ाम आसपास है तो आप उसको देख लीजिए, लेकिन 25 अक्टूबर के बाद उस कोर्स की वैलिडिटी को समाप्त कर दी जाएगी, ठीक है। तो चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है।
अब देखिए ये कलर ब्लाइंडनेस से क्वेश्चन आ गया है। कलर ब्लाइंडनेस का मैंने ढेर सारा क्वेश्चन कराया था आप लोगों को जेनेटिक्स में, पूरा बकायदा क्रॉस होस बना के। पूछ रहा है if a colour blind female marries a normal male, तो कलर ब्लाइंड फीमेल कब होगी? जब मैंने कहा था दोनों एक्स पे उसके जीन हो उसके, क्योंकि ये एक सेक्स लिंक रेसेसिव डिसऑर्डर है, है ना। और ये क्वेश्चन पिछले जीआईसी में, जीआईसी में भी पूछा गया था कलर ब्लाइंडनेस या हीमोफीलिया का। और अगर ये नॉर्मल मैन से शादी कर लेती है तो पूछ रहा है कि दियर चिल्ड्रन will be, तो अब बताइए इसकी जो बेटी होगी एक, वो तो कैरियर हो जाएगी, अब ये जो बेटा होगा ये डिजीज्ड हो जाएगा, फिर बेटी इसकी कैरियर होंगी, क्या होगी, बेटी कैरियर होंगी और बेटा डिजीज। तो मैंने कहा था कि क्योंकि ये डिजीज फीमेल से उसके सन में जाता है, है ना। तो देखिए इसकी बेटी क्या है, कैरियर होंगी, बेटा colour blind son and colour blind daughter गलत, colour blind sons and carrier daughter ये सही हो जाएगा, ठीक। सन्स तो कलर ब्लाइंड होंगे लेकिन डॉटर कैसी होगी, कैरियर होगी। पढ़ाया है मैंने, बहुत सारे क्वेश्चन भी लगाए हैं वहां पे, वीडियो पड़े हुए हैं अभी भी आपके जीआईसी सीरीज वाले में। Which of the following has blood gland? Simple मैंने आपको अर्थवर्म पढ़ाते टाइम कहा था, अर्थवर्म में ब्लड ग्लैंड पाया जाता है, Pheretima. Okay, the common fungal disease, ये भी मैंने बताया हुआ है, रिंग वर्म भाई फंगल डिजीज है, आप फंजाई का वीडियो पढ़ा है उसमें है भी। Which of the following is not the source of nuclear energy? तो मुझे थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन है थोरियम में और प्लूटोनियम में, आप लोग थोड़ा कमेंट करके बताइएगा। Okay, if the taxonomic rank ending with, एक मिनट, हेलो हेलो, हाँ अभी आवाज आ रही, आ रही, आ रही, आ रही, आ रही, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था यहाँ पे, क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। यहाँ पे थे हम लोग, कहाँ पे थे, जिम्नो जिम्नोस्पर्म वुड, कौन सा क्वेश्चन हो गया था, अच्छा ये था, if the taxonomic rank ending with E A E then it is called as, इसको हम लोग क्या कहते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे भी हमको कंफ्यूजन है, इसको आप लोग बताइएगा, ट्राइब शायद कहते हैं, क्या कहते हैं, ट्राइब, एक्चुअली देख लीजिए थोड़ा सा, तो एक बार ये हमको बता दीजिएगा। The gymnosperm is a wood collectively classified as the soft wood, it is mainly, soft wood का मतलब मैंने कहा था सॉफ्ट वुड क्या होता है, जहाँ पे वेसल्स नहीं होती हैं, वेसल्स नहीं होती उसको हम सॉफ्ट वुड कहते हैं, और जहाँ पे वेसल्स होती है वो हार्ड वुड। तो लेकिन जिम्नोस्पर्म की वुड में वेसल्स नहीं होती, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, सॉफ्ट वुड कहते हैं। मैच।
Choose the correct answer using with the. अब ये देखिए, ये मैंने ब्लड का क्लासिफिकेशन मेरा यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, एकदम मैं डायरेक्ट कहती हूँ कि देखिए कुछ ऐसे वीडियोस हैं जो मैंने पब्लिक कर दिया है सारा वीडियो, और वहाँ से शायद ही कोई ऐसा टॉपिक हो जहाँ से क्वेश्चन नहीं आया है, तो इसको देख लीजिएगा आप लोग। मेरा यूट्यूब पे ब्लड क्लासिफिकेशन वाला वीडियो मैंने पब्लिक किया है और वहाँ से ये क्वेश्चन एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन है। हमने कहा था न्यूट्रोफिल, इस्नोफिल, मोनोसाइट और लिम्फोसाइट। पहला ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, शायद पीजीटी में ऐसे एज it is ये क्वेश्चन आया था। मोनोसाइट मैंने कहा था मंकी से याद रखो भाई, मंकी कहा था मैंने, मोनोसाइट किडनी शेप, मंग मतलब मोनोसाइट, की मतलब किडनी शेप, तो ये तो किडनी शेप हो गया। अब बताइए लिम्फोसाइट में बी एंड टी आता है तो ये प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज हो गया। न्यूट्रोफिल्स हमने ये भी आपको बताया था, इस्नोफिल एलर्जी में इंक्रीज होता है और न्यूट्रोफिल डायबिटीज, तो इसको मैच करा लीजिए। ये भी क्वेश्चन एकदम डायरेक्ट, शायद ये पीजीटी में एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन आया था और मेरा ये ब्लड क्लासिफिकेशन वाला वीडियो भी पड़ा हुआ है यूट्यूब पे, आप देख सकते हैं, तो इसको मैच करा लीजिए। चलिए देखिए नेक्स्ट, हाँ अब यहाँ पे थोड़ा सा देखिए क्या है, आपसे पूछा गया है यहाँ पे toluidine blue, okay, safranin, cotton blue. Actually cotton blue तो हमें पता है, कॉटन ब्लू किसके लिए होता है, फंगल हाइफी को कलर करने के लिए। ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड की अगर हम बात करें तो ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड हमारा लिपिड्स के लिए, लिपिड को आ, इसके लिए होता है, ठीक है। फिर क्या पूछ रहा है, तो आप ऐसे मैच करा सकते हैं, सी का फोर, सी का फोर और आ, उसके बाद डी का वन, तो डी का वन ये क्वेश्चन हो जाएगा शायद, देख लीजिए एक बार इसको, सी का फोर और डी का वन, ओके ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट पूछ रहा है which of the following spices is known as black gold of India. सबको पता होगा ब्लैक गोल्ड ऑफ इंडिया किसको कहते हैं, ब्लैक पेपर को कहते हैं, काली मिर्च को कहते हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर से यहाँ पे क्वेश्चन आ गया, ये वाला क्वेश्चन, नेल, टॉन्सिल, वैलेट, ये क्वेश्चन देखिए मैंने आज ही कराया था, सरकम वैलेट। सरकम वैलेट कहाँ होता है, टंग पे होता है। हमने कहा था जो टंग होती है, टंग पे तीन तरीके के आ, क्या पाए जाते हैं टंग पे। आज ही मैंने ये क्वेश्चन, ये पोर्शन भी कराया है जीआईसी अरे एलटी वालों को। तीन तरीके के लिंजुअल पैपिली होते हैं, एक सबसे आगे फिलीफॉर्म, फिर फंजी फॉर्म जो मशरूम शेप का होता है, और सबसे बड़ा होता है सरकम वैलेट या वैलेट फेरिंग्स भी इसको कहते हैं, ठीक, जो फेरिंग्स के आसपास होता है। तो ये तो हो गया पैपिली, ये टंग से रिलेटेड है, ओके। फिर देखिए ट्रेबिक्यूली लिम्फ नोड्स के अंदर पाया जाता है और सॉरी ट्रेबिक्यूली स्प्लीन के अंदर पाया जाता है। जो टॉन्सिल होता है वो लिम्फ नोड के अंदर, लिम्फ नोड्यूल्स होता है टॉन्सिल। ये मैंने पढ़ाया भी है कि लिम्फ, जो लिम्फेटिक ऑर्गन, जब मैं इम्यूनोलॉजी पढ़ा रही थी तो वहां पे मैंने बताया, तो इसको आप मैच करा सकते हैं। इसको देखिए मैच करा लीजिए, मैंने मैच करा दिया है।
फिर आइए एग्जाम्पल ऑफ होलोकार्पिक, ये, ये क्वेश्चन भी एकदम डायरेक्ट आपका टीजीटी वाला क्वेश्चन उठा के फिर यहाँ पे रख दिया है। हमने क्वेश्चन सॉल्व कराया था तो भी बताया था कि होलोकार्पिक का मतलब पूरा का पूरा प्लांट स्ट्रक्चर स्पोरेंजिया बना ले, उसको हम क्या कहते हैं, होलोकार्पिक फंजाई कहते हैं। और इसका सिनसाइट्रियम एंडोबायोटिकम इसका एग्जाम्पल है, वहां पे भी ये चीज सॉल्व कराई गई थी। First centre of wetland conservation and management, ये मैंने शायद इकोलॉजी पढ़ाते टाइम बताया था वेटलैंड क्या होते हैं, पढ़ाया है मैंने इकोलॉजी में। वेटलैंड क्या होता है हमने आपको बताया था कि जो, अ, जहाँ पे पानी परमानेंटली या फिर टेम्परेरीली स्टोर होता है या रुका हुआ होता है उसको हम वेटलैंड कहते हैं। और wetland conservation and management has been setup in India में सबसे पहली बार ये चेन्नई में सेटअप हुआ था। किसमें? चेन्नई में, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा, ओके। और नेक्स्ट हो गया आपका which of the following is the most distinctive character of sponge. Sponge का सबसे अद्भुत कैरेक्टर कौन है? कॉलर सेल्स, बताया भी गया है, कोइनोसाइट्स या कॉलर सेल्स कहते हैं इसको, सिंपल सी बात है। और फिर क्या कह रहा है, it is possible to induce mutation artificially by means of following. कौन से, मतलब आप आर्टिफिशियली म्यूटेशन को इंड्यूस कर सकते हो, इंड्यूस्ड म्यूटेशन म्यूलर ने, म्यूलर इसके फादर कहलाते हैं, और ये केमिकल और रेडिएशंस दोनों से इंड्यूस्ड किया जा सकता है म्यूटेशन, ओके। अब चलिए देखिए नेक्स्ट, फिर से ये क्वेश्चन माइक्रोबायोलॉजी का है और मेरा वीडियो लेक्चर पड़ा हुआ है माइक्रोबायोलॉजी का, एक ही लेक्चर यूट्यूब पे आप देख सकते हैं। वहाँ पे मैंने विरॉन, विरॉइड्स, प्रियॉन ये सब मैंने बताया था। मैंने बताया था कि प्रूजिनर ने क्या देखा था कि कुछ ऐसे वायरसेस होते हैं जिसमें केवल प्रोटीन हो। हमने कहा था ना कि केवल प्रोटीन हो उसको हम एनिमल वायरस कहते हैं, उनमें न्यूक्लियस नहीं होता है या न्यूक्लिक एसिड नहीं होता है, वो एनिमल वायरस होते हैं प्रियॉन्स, ठीक, प्रियॉन्स। और अगर केवल न्यूक्लिक एसिड होगा उसमें आ, क्या कहते हैं आ, प्रोटीन कोट नहीं है तो वो विरॉइड होते हैं। ये बात भी हमने आपको बताई थी। तो विरॉइड केवल प्लांट वायरस होते हैं और प्रियॉन्स केवल एनिमल वायरस होते हैं। इसका मैंने बहुत सारा आपको एग्जाम्पल भी बताया था। क्या बताया था, काउ, जो mad cow disease, Alzheimer disease, kuru disease, ठीक है, क्रूज क्रूजफेल्ड जैकॉब डिजीज, सारे डिजीज के बारे में भी मैंने बताया हुआ है। Sporocyst is the larva of, हमने कहा था सबसे इंपॉर्टेंट, आप आ जाइए फैशियोला में बहुत सारे लार्वा होते हैं। मिस, मिस आ, क्या बताया था, आरसीएम, हमने यही कहा था ना मिस आरसीएम, तो ऐसे कहा था miracidium, sporocyst, redia, cercaria, metacercaria, ये सीक्वेंस भी हमने आपको बताया था। तो ये किस में होता है, लीवर फ्लूक का लार्वा है। ओके, आगे आइए।
आ, ये है hypanthodium is present in which of the flower. अब देखिए हाइपेंथोडियम, पहले तो मैं यही बता दूंगा हाइपेंथोडियम एक टाइप का स्पेशल टाइप का इन्फ्लोरेसेंस है, और इन्फ्लोरेसेंस मैंने आपको पढ़ाया भी था कि ये जो किस में होता है, मोरेसी फैमिली में, फाइकस स्पीसीज में होता है हाइपेंथोडियम। और तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपका कौन सा फ्लावर हो जाएगा, फाइकस स्पीसीज का फ्लावर शायद होता है हाइपोगाइनस ही होता है, मुझे जहां तक ये लग रहा है, थोड़ा सा आप लोग बताइएगा। ओके चलिए, in India which IUCN protected category is the largest in number. हमेशा याद रखिएगा सबसे ज्यादा जो होता है वो होता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के नंबर सबसे ज़्यादा 560 या 566 के आसपास है सबसे ज़्यादा वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज ये हमने आपको बताया था इन सीटू और एक्स सीटू कंजर्वेशन के बारे में जब बताया था तो वहाँ पे पढ़ाया था। ग्रीन कलर ऑफ हाइड्रा, ये भी मैं हाइड्रा पढ़ा रही थी तो मैंने कहा था हाइड्रा का ग्रीन कलर किसकी वजह से होता है, जू क्लोरिली, उसमें एक एल्गी पाया जाता है जू क्लोरिली की वजह से होता है। जब मैंने ए, इन, उसका इन्वर्टिब्रेट में आपको पढ़ा रही थी तो वहां पे मैंने ये बात बताया था। तो देखिए ऑल्दो मैंने वन शॉट लेक्चर ही लिया था, पूरे इन्वर्टिब्रेट को दो लेक्चर में खत्म किया है और पूरे वर्टिब्रेट को दो लेक्चर में खत्म किया है। आज तक ऐसा कोई क्वेश्चन आया क्या पूरे टी टी पी या फिर आपके जीआईसी और इसका एग्जाम हो रहा है, मैंने दो ही दो लेक्चर में ख़त्म किया है, लेकिन सारे क्वेश्चन वहाँ से मिल जाते हैं। पिछली बार एरिस्टोटल लैंटर्न आया था, बहुत सारी चीज़ें आई थी, लीचेस से आया था, तो सारे क्वेश्चन मिल जाते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे अब क्या पूछ रहा है, ये भी टैक्सोनॉमी मैंने आपको पढ़ाया, best known natural system Gunther Hooker का नेचुरल सिस्टम है जिसमें उन्होंने gymnosperm in between dicot and monocot, तो बेंथर हुकर हो जाएगा। ठीक, सेग्रीगेशन ऑफ मेंडल्स फैक्टर, हमने कहा था बताइए सेग्रीगेशन कहाँ होता है, मेंडल का फैक्टर का मतलब एलील्स, एलील्स का सेग्रीगेशन कहाँ होता है जल्दी से बताइए, मियोसिस टू के एनाफेज टू में, ये बात मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है जब मैंने सेल डिवीजन पढ़ा रही थी, तो, तो इसका हो जाएगा एनाफेज टू। ओके चलिए next, why in the preparation of synthetic culture medium, जब भी कोई सिंथेटिक कल्चर मीडियम जैसे टिश्यू कल्चर का बना रहे हो आप या कुछ भी, तो वहां पे charcoal, activated charcoal is added. क्यों चारकोल ऐड किया जाता है? तो I think इसका आंसर होना चाहिए as a carbon source, carbon source, क्योंकि अगर हम कोई टिश्यू कल्चर, जैसे टिश्यू कल्चर करने के लिए जो आर्टिफिशियल मीडियम बनाते हैं तो उसमें हम शुगर सोर्स को रखते हैं, जैसे सुक्रोज डालते हैं या कुछ भी, तो कभी-कभी क्या हम करते हैं एक्टिवेटेड चारकोल भी वहां पे डाल देते हैं। ठीक, which of the following is generally increase during senescence. Senescence के दौरान क्या होता है, एजिंग या सीनेसेंस के दौरान जनरली रेस्पिरेशन का रेट बढ़ जाता है। क्या हो जाता है, रेस्पिरेशन रेट बढ़ जाता है। Okay, which of the following is not correctly matched. अब देखिए फिर से ये क्वेश्चन मैंने जो आपको एकदम दो से तीन मिनट के लेक्चर में इसको मैंने एक बूस्टर सीरीज में पढ़ाया हुआ था, टोटल स्टेम पैरासाइट कस्ट से बताया था, कस्क्यूटा, ये तो सही है। इंसेक्टिवोरस भी हमने कहा था, ड्रोसेरा, नेपेंथीज, ये सब, ये भी सही है। पार्शियल स्टेम पारस विस्की लो, ये भी सही है, लोरेंथस, रफी, बाली, ये सब मैंने जो बताया था वो वो टूर पे जाते हैं, टूर मतलब टोटल रूट पैरासाइट होता है, रेफ्लिसिया टोटल रूट पैरासाइट होता है, लेकिन यहाँ पार्शियल रूट दिया है तो ये गलत है। तो ये आंसर आपका हो जाएगा। मेरा वीडियो आपके उसमें बूस्टर सीरीज में पड़ा हुआ है और इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे, बायोलॉजी बूस्टर सीरीज करके है, उसमें सत्तर से ज़्यादा वीडियोस पड़े हुए हैं, आप उसको देख सकते हैं, आपके बहुत काम आएगा, बहुत काम आएगा। और जो अगर किसी को न्यू बैच ज्वाइन करना है तो न्यू बैच भी चल रहा है एलटी का, ओके। वहाँ पे भी हम, अ, हमारा वीडियोस लगभग ढाई से तीन घंटे का लेक्चर्स रोज़ अपलोड होता है, क्योंकि बहुत लेंथी सिलेबस है तो हमें ज़्यादा अच्छे से पढ़ने के लिए ढाई से तीन घंटे का video daily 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 upload होता है, ठीक है। तो उसको भी आप लोग देख लीजिएगा। जिसको भी एडमिशन लेना है वो हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करेंगे और वो एडमिशन अपना ले सकते हैं। केवल ओनली, अ, जो है ना फीस चार हज़ार पाँच सौ रुपये है, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, क्योंकि पहले फ़ीस बहुत ज़्यादा थी, बहुत सारे स्टूडेंट्स, अ, अफोर्ड नहीं कर सकते थे, तो हम लोगों ने इसको रिड्यूस करके फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड कर दिया है। अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट को प्रॉब्लम है तो मैं उनको बता दूं कि हम लोगों को मेहनत के हिसाब से बहुत कम पैसे बच पाते हैं, पूरा सिस्टम चलाना होता है, तो ये फ़ीस ज़्यादा नहीं है क्योंकि अपना जीएसटी कट जाता है पच्चीस से तीस परसेंट के आसपास, तो ज़्यादा फीस नहीं है। अगर आप ऑफलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो आप आके चार हज़ार में ऑफलाइन पेमेंट हो जाएगा, अगर आप आके पेमेंट करना चाहते हैं तो। लेकिन अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करेंगे तो आपको फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड देना पड़ेगा। और उसके लिए बहुत फैसिलिटीज़ हैं, ये बात मैं बता चुकी हूँ। आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे, रोज़ दो, दो लेक्चर्स होते हैं, लगभग ढाई घंटे के तीन घंटे के लेक्चर्स होते हैं दोनों मिला के। और उसके बाद उस लेक्चर के सारे की सारी पीडीएफ जो कि आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या है, वहाँ पे तो प्रूजिनर था, ये अगला क्वेश्चन फिर हमारे माइक्रोबायोलॉजी से आ गया है। एक ही माइक्रोबायोलॉजी देखिए कितने सारे, किससे, विरॉन से, विरियोइड से, प्रियॉन से और फाइटोप्लाज्मा। वो लेक्चर मेरा यूट्यूब पे पड़ा है। अब देखिए मैंने कहा था टियोडाइनर, ठीक है, इन्होंने क्या किया था, पोटैटो स्पिंडल, मैंने कहा था potato spindle tuber disease plant virus cause करता है कौन, बताइए, आप कहोगे विरोइड। अभी अभी मैंने इसका जिक्र किया था। इसको हम क्या कहते हैं, प्लांट वायरसेस कहते हैं, प्लांट वायरसेस कहते हैं। टियोडाइनर भी मैंने वहां पे साइंटिस्ट का नाम बताया था। इसमें, इसमें ओनली न्यूक्लिक एसिड होता है, ओनली न्यूक्लिक एसिड, वो भी low molecular single stranded RNA, low molecular single stranded, यहाँ पे प्रोटीन नहीं होता, ठीक। जबकि प्रियॉन, प्रियॉन में केवल प्रोटीन कोट होता है, न्यूक्लिक एसिड नहीं होता, और वो एनिमल वायरस है, ये प्लांट वायरस है, ठीक।
अब देखिए यहाँ पे फिर से आ जाइए, मैच करने वाला ऑप्शन है ये। आ, तो आप देखिए Schleiden and Schwann cell theory, okay. Brown की बात करें तो न्यूक्लियस की डिस्कवरी की थी, हुक सेल हो गया, जेंसन ये। तो आप देखिए यहाँ पे ब्राउन न्यूक्लियस और स्लीडेन स्वान जो है वो, तो इसको मैच करा लीजिए। देखिए एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ाते टाइम मैंने आपको एक्सक्रीटरी सिस्टम का एक पूरा का पूरा वो दिया था, जिसमें डिजीजेस के बारे में मैंने बताया था, किडनी स्टोन के बारे में भी मैंने आपको कहा था कि वहाँ पे क्रिस्टल ऑफ ऑक्सिलेट वगैरह के क्रिस्टल डिपॉजिट हो जाते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, किडनी स्टोन कहते हैं। Which of the following is not the feature of phylum Porifera? Simple सी बात है भाई, यहाँ पे पोर होते हैं, आस्टिया आस्कुलम, ये भी मैंने आपको बताया था। ये स्पॉन्जेस कहलाते हैं, ठीक, इन ये एसिलोमेट हैं, बिल्कुल सही बात है। ये ओवी पैरस है या फिर वीवी पैरस, ये कहाँ से आ गया, ना तो ये अंडे देते हैं ना बच्चे देते हैं, ठीक, यही आंसर होगा। फिर क्या कह रहा है, फिर से देखिए, ये भी मैंने क्वेश्चन कराया हुआ है एकदम सीधे सीधे, Mesozoic age of reptile, Darwin finches, Galapagos island पढ़ाया हुआ है मैंने आपको इवोल्यूशन में। स्फेनोडॉन देखिए मेरा कॉर्डेटा का लेक्चर भी पढ़ा हुआ है आपके यूट्यूब पे, लिविंग फॉसिल टुअटरा या फिर इसमें थर्ड आई हमने कहा था, ये चीज़ हमने पढ़ाया हुआ है। और बर्ड को ग्लोरीफाइड रेप्टाइल कहते हैं। बर्ड पढ़ाते टाइम मैंने एक पॉइंट आपको कहा था, इसको नोट कर लीजिए या इसको अंडरलाइन कर लीजिए, हक्सले ने बर्ड को कहा था ग्लोरीफाइड रेप्टाइल। एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन नोट से और पढ़ाया हुआ है, पढ़ाया था मैंने, ठीक है। चलिए देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। इसमें कह रहा है कि कौन सा करेक्टली मैच नहीं है भाई, तो सिंपल सी बात है, देखिए टू चैम्बर्ड हार्ट तो एवीज का होता नहीं है, यही पहला ही मैच नहीं है। एवीज का फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, ये मैंने बूस्टर सीरीज में भी कराया, ये सबको भी पता होगा। अब <clears throat> क्या कह रहा है इसमें, अब कह रहा है कि during asexual reproduction Ulothrix whole protoplasm में round off and form thick walled spore which is non ciliated. अब देखिए मेरा आपका एल्गी वाला फंजाई वाला ये सब लेक्चर यूट्यूब पे है, मैंने कहा था दो तरीके के नॉन मोटाइल स्पोर्स बनते हैं, एक जो है थिन वॉल्ड और एक थिक वॉल्ड। अगर थिन वॉल्ड है, थिन वॉल्ड है तो उसको हम एप्लेनोस्पोर कहते हैं, एप्लेनोस्पोर। और अगर थिक वॉल्ड है, मैंने एकदम इम्फेसाइज किया था, बार बार मैंने कहा था अंडरलाइन कर लीजिए, थिक वॉल है तो उसको हम हिप्नोस्पोर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? हिप्नोस्पोर्स। एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन है, देख लीजिए, हमने बार बार कहा था thin wall thick wall, thin wall thick wall, और ये वीडियो है आप देख सकते हैं वहां पे, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाएगा, आ, क्या पूछ रहा है, अच्छा थिन वॉल पूछ रहा है ना ये, during asexual reproduction Ulothrix whole protoplasm में राउंड ऑफ थिक वॉल, तो इसमें थिक वॉल उल्टा हो गया है, एप्लेनोस्पोर्स हो जाएगा। कौन हो जाएगा? एप्लेनोस्पोर्स, ठीक। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको भी मैंने अभी अभी बूस्टर सीरीज में कराया था, कराया था ना जब मैं क्रोमोसोमल म्यूटेशन पार्ट टू मैंने अपलोड किया था, तो वहाँ पे ट्राइसोमी, मोनोसोमी ये सब बताया था, और मैंने कहा था कि क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम मेल में होता है, 47 क्रोमोसोम हो जाते हैं और एक्स एक्स वाई हो जाता है, 44 ऑटोसोम और एक्स एक्स वाई। और मैंने यहाँ पे एक बात और बताई थी आपको कि ये बॉर बॉडी पॉजिटिव होते हैं। क्या होते हैं? बॉर बॉडी पॉजिटिव। यही एक ऐसा मेल होता है जो बॉर बॉडी पॉजिटिव, अन्यथा मेल बॉर बॉडी नेगेटिव होता है। और मैंने कहा था टर्नर सिंड्रोम वाली फीमेल बॉर बॉडी नेगेटिव होती है, ये चीज़ मैंने अभी पढ़ाया था। The movement of, अब देखिए ये क्वेश्चन फिर आपके टीजीटी या पीजीटी का है, पीजीटी में ये क्वेश्चन आया था शायद। The movement of an organ stimulated by contact with a solid object, इसको हम हेप्टोट्रोपिज्म कहते हैं। क्या कहते हैं? हेप्टोट्रोपिज्म ही कहते हैं ना शायद, टच वाले से हेप्टोट्रोपिज्म कहते हैं इसको, ठीक। अगर किसी थिग्मोट्रोपिज्म को ही हेप्टोट्रोपिज्म कहते हैं, तो मुझे थोड़ा सा देखिए मेरे दिमाग में स्ट्राइक कर रहा है हेलियो होगा कि हेप्टो, I think hapto होगा, एक बार कमेंट जरूर कर दीजिएगा, अन्यथा नहीं लीजिएगा इसको। The function of gizzard, हमने कहा था पिजन में गीजर्ड होता है और गीजर्ड का काम क्या होता है? ग्रिंडिंग ऑफ फूड, फूड को कुतरना। तो देखिए ये सारे, अब आप बता दीजिए जितने भी जीआईसी के स्टूडेंट मेरे रहे हुए हैं, जो लोग भी अभी भी, जिनको अभी भी मैं बता दे रही हूँ कि ये डाउट हो, वो कोर्स एक महीने की अभी ड्यूरेशन बढ़ा दी गई है ना कोर्स की, एक महीने का अभी और भी ड्यूरेशन है। जो लोग चाहते हैं एक क्विक रिवीजन करना, वो हमारे प्ले उसमें ऐप में जाके वो जीआईसी क्रैश कोर्स वाला कोर्स परचेज कर सकते हैं। वन थाउजेंड उसका पेमेंट है, पहले दो हज़ार था, अभी एक हज़ार कर दिया गया है। एक महीने में वो वहाँ से बहुत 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 क्या सब कुछ सीख सकते हैं। एक L T, T G T, P G T, G I C के एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए वहाँ पे मोर देन सफिशियंट है, हर टॉपिक है। ऐसा नहीं कि केवल जो है लोअर बॉटनी है, चाहे लोअर जूलॉजी है, बस कुछ नहीं, सब कुछ है। एनिमल फिजियोलॉजी है, प्लांट फिजियोलॉजी है, माइक्रोबायोलॉजी है, मॉलिक्यूलर biology है, जेनेटिक्स है, एवोल्यूशन है, इकोलॉजी है, एल्गी, फंजाई, ब्रायो, एल, टेरिडो, ठीक है, animal kingdom, plant kingdom, animal tissue, plant tissue, plant morphology, plant embryology, human reproduction, human embryonic development, embryonic development of amphioxus, frog, ठीक है, एंड और क्या था आपका ये एक आ, उसका आ, जो भी जितने भी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट हम लोग को पढ़ने हैं, सारी चीज़ें वहाँ पे पड़ी हुई है। इकोनॉमिक बॉटनी, इकोनॉमिक जूलॉजी, सब चीज़ हमने, कैंसर, एचआईवी, एवरीथिंग मैंने पढ़ा पढ़ा के वहाँ पे ऐड किया है। और, और भी स्टूडेंट जो भी कहते हैं कि मैम ये टॉपिक करा दीजिए, जिनको कुछ डाउट है वो भी मैं ऐड कर देती हूँ, ठीक है। तो आप लोगों, आप लोगों का पेपर अच्छा हुआ होगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोई मिस्टेक हुई होगी अगर क्वेश्चन सॉल्व कराने में तो इतना भी ज़्यादा इश्यू नहीं बनाना है, माफ़ करिएगा आप लोग, गलती सबसे हो जाती है। अगर कोई मिस्टेक हुआ हो तो आप लोग कमेंट में बता दीजिएगा। चलिए, ऑल द बेस्ट.